नमस्ते डियर व्यूअर्स, तो आज के इस वीडियो में हम लोग Laplace Transform को स्टार्ट करेंगे और ये हमारा वीडियो नंबर वन है। Sem 4 का ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है Mathematical Physics का। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो को छोटा रखेंगे हम लोग, बस देखेंगे कि Laplace Transform क्या होता है, उसका डेफिनेशन थोड़ा सा डिस्कस करेंगे, मैथमेटिकली क्या होता है। तो उसके लिए हम लोगों ने यहाँ पर कुछ कंसिडर किया है कि let F T be a function, यहाँ पर आप अभी लिख लीजिएगा, let f t be a function defined for all positive values of t। ठीक है, मतलब एफ टी क्या है, ये जो एफ टी देख रहे हैं आप, ये ये एफ टी क्या है, ये एक फंक्शन है जो सारे पॉजिटिव वैल्यूज ऑफ टी के लिए डिफाइंड है। मतलब यहाँ जो टी का वैल्यू है ये ग्रेटर है जीरो से, टी का value one two three four to infinity कुछ भी हो सकता है। ठीक है, तो ये क्या है, ऐसा फंक्शन है जो पॉजिटिव वैल्यूज ऑफ टी के लिए डिफाइंड है। तो आप यहाँ पर लिखिए कि then the Laplace transform, the Laplace transform, ठीक है, तो Laplace Transform को हम लोग सबसे पहले देखते हैं कि कैसे इसे डिनोट कर सकते हैं। Then the Laplace transform is denoted as, ठीक है, कैसे डिनोट कर सकते हैं पहले ये देख लेते हैं। Then the Laplace transform is denoted as L F T, इस तरीके से भी डिनोट कर सकते हैं। इसे हम लोग कुछ ऐसे भी डिनोट कर सकते हैं, एफ स्मॉल एस कुछ ऐसे भी डिनोट कर सकते हैं, और इसे हम लोग कुछ ऐसे भी डिनोट कर सकते हैं, स्मॉल एस पर बार एस। ठीक है, ये तीनों तरीके से Laplace transform for a given function को हम लोग डिनोट कर सकते हैं। तो क्या बात होगी, the Laplace transform is denoted as इतना एंड इज डिफाइंड एज, अब इसके डेफिनेशन की बात करते हैं, and is defined, and is defined as कुछ ऐसे इंटेग्रल के फॉर्म में इसे डिफाइन किया जाता है कि एल मतलब Laplace of function f t is equal to integral zero to infinity, zero to infinity e पे power minus S T F T D T. कुछ इस तरीके से हम लोग Laplace Transform को डिफाइन करते हैं। तो क्लियरली समझ में आ रहा है कि Laplace Transform को कैसे डिफाइन कर सकते हैं, कुछ इस तरीके से कि let f t be a function defined for all positive values of t where t greater than 0. Then the Laplace transform is denoted as L F T, F S and F bar S and is defined as L F T is equal to integral 0 to infinity e पे power minus S T F T D T. अब यहाँ पर ये जो लिमिट्स आप देख रहे हैं जीरो और इन्फिनिटी, ये टी के लिए, मतलब टी का जो वैल्यू है वो जीरो टू इन्फिनिटी हो सकता है। मतलब क्योंकि टी, टी क्या है, पॉजिटिव वैल्यूज है, तो वो इन्फिनिटी तक हो सकता है, ठीक है। और यहाँ पर जो s है, आप यहाँ पे लिखिए s को हम लोग पैरामीटर कहते हैं। क्या कहते हैं s को? पैरामीटर। एक्चुअली में ये जो पैरामीटर ये है क्या, एक्चुअली में होता है रियल और कॉम्प्लेक्स, ठीक है। मतलब ऐसा समझिए कि जो s है वो या तो रियल होगा या फिर कॉम्प्लेक्स होगा, ये दोनों में से कोई एक होता है। तो ये डेफिनेशन है किसका, Laplace Transform का। तो जनरली क्या होता है कि आपके पास एक फंक्शन गिवन होता है, उस फंक्शन को क्या करना होता है आपको, यहाँ पर ये एफ टी के जगह पर सब्सटीट्यूट करना होता है, फिर इस इंटेग्रल को सॉल्व करना होता है। आप जब इस इंटेग्रल को सॉल्व कर लेंगे तो उस गिवन फंक्शन का Laplace Transform आपको मिल जाएगा। तो ये एक डेफिनेशन हम लोगों ने डिस्कस किया Laplace Transform का। इसके बाद हम लोग को पढ़ना है Laplace transform for elementary functions. तो यहाँ पर कुछ एलिमेंट्री फंक्शंस हम लोग लिस्ट कर लेते हैं। तो चलिए सबसे पहले लिख लेते हैं कि एलिमेंट्री, एलिमेंट्री फंक्शंस, ठीक है। कुछ ऐसे एलिमेंट्री फंक्शंस हैं जिनका Laplace Transform हम लोगों को पढ़ना है, ठीक है। Such like, such like F T is equal to one, ये भी एक तरह का लाप्लेस, अ, एलिमेंट्री फंक्शन है। दूसरा F T is equal to T पे पावर एन। तीसरा F T is equal to E पे पावर ए टी। चौथा F T is equal to sine A T. पांचवा F T is equal to cos A T. छठा F T is equal to sine hyperbole A T. और लास्ट है F T is equal to cos hyperbole A T, ठीक है। तो ये जो आप देख रहे हैं, ये, ये जो सात आप देख रहे हैं, ये सेवन एलिमेंट्री फंक्शंस के, अ, Laplace Transform को हम लोग को पढ़ना है। अब नेक्स्ट वीडियो में क्या करेंगे हम लोग, अ, ला-, Laplace transform for elementary functions को पढ़ेंगे, जहां पर हम लोग इन फंक्शंस का Laplace Transform हम लोग कैसे फाइंड आउट करेंगे, ठीक है, वो डिस्कस करेंगे। और जो Laplace Transform हम लोग को मिलेगा वो एक्चुअली में फॉर्मूलाज की तरह काम करता है। हम लोग जो प्रॉब्लम्स आगे सॉल्व करेंगे उसमें वो फॉर्मूलाज की तरह एक्ट करेगा। तो नेक्स्ट वीडियो में क्या करेंगे हम लोग, Laplace transform for elementary functions को डिस्कस करेंगे।